हेलो ग्रीवन दीपक है और वेलकम तो तुम्हारे सिक्षाइएं गाइस आज का जो हमारा वीडियो एसमें हम कुछ टूल्स के ऊपर डिसकस करने वाले ठीक है बहुत ही ज्यादा इंपोर्टेंट टूल है और आप इसका यूजियो अगर आप देजिटल मार्केटिंग कर रहे हो और आप आप से पहला जो हमारे पास टूल है इसके उपर हम डिसकस करते हैं okay so tool by the name unsplash.com ठीक है unsplash.com आप यहां पर देख सकते हो ठीक है so simply अगर आपकी यार requirement है कुछ images की so यहां से आप images download कर सकते हो या फिर wallpaper की जरूरत है तो आप यहां से download कर सकते हो okay for example मैं यहां पर सर्च करता हूँ digital marketing digital marketing okay and I'm searching here see बहुत सारे images आ रहे हैं and आप social media के लिए आप इसका use कर सकते हो अगर आप blogging कर रहे हो तो काफी ज्यादा यह आपको कामाने वाला है अगेन यहां से मैं search करता हूँ marketing okay so यहां पर आपको images देख रहे हैं okay so next अगर मैं यहां पर select करूँ creative okay so यहां पर आ रहा है बहुत सारे creative आ रहा है and अगर मैं यहां पर search करूँ phones right then see okay so now human मैं आपर search करता हूँ then see और भी different different businesses में आप इस तारे images का use कर सकते हूँ आप देखो कि आपके business के लिए कौन सी business की requirement है अगर यह आपके businesses के लिए feedback ती है आप इसे use कर सकते हूँ right then life see अब मैं यहां पर search करता हूँ for example hope see again मैं यहां पर search करता हूँ nature okay see easily आप इससे download कर सकते हूँ and इसका use कर सकते हूँ so यहां पर बहुत सारे variations है आप इसका use कर सकते हूँ अगर मैं अगेन यहां पर click करूँ unsplash and see I am searching here बहुत सारे categories आपको यहां पर देख रहे हैं and यहां पर मैं search करता हूँ fashion right then see to blogging वगर में आप अच्छे से use कर सकते हूँ in सारे images इसका right आप content बना सकते हूँ using this ms technology see okay so again बहुत सारे बहुत सारे categories है अगर मैं यहां पर search करूँ animals पर let's see यहां पर already categories बने हुए and आप search भी कर सकते हूँ अगर मैं यहां पर search करूँ spirituality let's see okay so हर field से related आपको यहां पर images मिल जाएंगे okay now I am clicking here explore and then see यहां पर बहुत सारे categories आ रहे है again मैं यहां क्लिक करता हूँ then यहां पर मैं क्लिक करता हूँ food and drinks okay so इसका आप use कर सकते हो okay so बहुत ही जादा important tool है आप इसका यूज कर सकते हो and then I am going here history see right so अगर आपके business के लिए यह useful है तो आप इसका यूज कर सकते हो right website के images के लिए भी आप use कर सकते हो आप search करो and देखो अगर आपके website के लिए comfortable है then आप यूज कर सकते हो then दूसरा जो हमारा tool है उसपे मैं click करता हूँ यह है एक logo maker okay so आप इसके through logo बना सकते हो okay so अगर simply मैं यहाँ पर click करूँ make a logo right then यहाँ पर मैं आप अपने field का नाम डाल दो जिस फी field से related आप लोगों बनाना चाहते हो right तो for example मैं यहाँ पर डालता हूँ sports and fitness right and then यहाँ पर text क्या होने चाहिए वो यहाँ पर डालता हूँ तो मैं यहाँ पर डालता हूँ okay and then आपका जोगी tagline है वो आप दे सकते हो तो यहाँ पर मैं डालता हूँ आपको यूज करने है तो यहाँ पर मैं आइकन सेलेक कर लेता हूँ आप यहाँ पर कर लेता हूँ okay and then next यहाँ पर मैं चाहँ पर इससे मैं सेलेक कर लेता हूँ अब यहाँ पर मैं लेडाउट्स लेक र्लेता हूँ and then next यहां पर बहुत सारे लोगो बन गया आ रहे हैं रिए आप इसे सेब कर सकते हुं। आप इसका यूसर कर सकते हुं। इन अगेन मैं और फर्ड पेज कि आप इसका यूसर कर सकते हुं। okay so again we have new tool for logo making okay make my logo okay so यहां पर इस tool का जो नाम है वो है logo maker and again logo crisp okay our second tool for logo making अब यहां पर बहुत सारे logos आ रहे हैं right अगर मैं कि दूसरे pages पर जाओं तो बहुत सारे स्टाइल्स आ रहे हैं कि यह कुछ ठीक नहीं लग रहा है अगर मैं इस पर क्लिक करूं okay so color आप यहां से change भी कर सकते हो right edit कर सकते हो जो भी आप edit करना चाहते हो right then text color अगेन इसे भी आप change कर सकते हो okay then text color की size आप change कर सकते हो right for example यहां पर मैं ढालता हूं तुम्हारी सक्षा तुम्हारी सक्षा तुम्हारी सक्षा राइट इसे मैं डाल दे हो और लोगो कलर्स आप इसे चेंज कर सकते हो तें टेक्स्ट कलर्स आप इसको भी चेंज कर सकते हो राइट और इसके कलर को में थोड़ा सा तो अब मैं इसे प्रिव्यू करता हूं सी देख रहा है तुम्हारी सिक्षा राइट सो इसे मैं डालता हूं अगें यहां पर आप अगर कोई आइकन एड करना चाहते हो तो वह भी आपस आपके पास है तो फॉर एक्जैंपल यहां पर मैं डालता हूं आप एड्यूकेशन जाइट इसे मैं यहां पर करता हूं तो यहां पर बहुत सारे आइकन सारे रहें रैइट सिम्प्ली आप यहां पर क्लिक करों ठीक्ट आप इसे add कर सकते हो इसे मैं हट आ सकता हूँ इसे आप कर दो यहां से delete आप अगें इससे use कर सकते हो आइड अगें अगर आप add icon करना चाहते हो अगर आपकी computer में already कोई icon है तेन यहां से आप उसे add कर सकते हो उसकी images upload कर सकते हो right so यह काम आप कर सकते हो so now again we have new logo maker logaster यहां पर मैं डालता हूँ तुम्हारी सिक्षा तुम्हारी सिक्षा ओके and then tagline यहां पर मैं छोड़ देता हूँ option okay in abstract यहां पर मैं डालता हूँ education right and colors यहां पर मैं ले ले लेता हूँ red and जो आपको नहीं चाहिए color आप simple इसे uncheck कर दो and then कर दो आप okay and simple आप करो create कि देख रहा है आपको यहां पर preview already आपको देख रहा है okay again see तुम्हारी सिक्षा तुम्हारी सिक्षा तुम्हारी सिक्षा you can edit also right now again we have new tool and that is graphic berger okay आप यहां से icons पर डाउनलोड कर सकते हो right so यहां पर मैं क्लिक करता हूँ okay and you can simply download it from here so बहुत सारे icons यहां पर देख रहा है आप and simply यहां से आप डाउनलोड कर सकते हु okay so यहां पर बहुत सारे text effects आप डाउनलोड कर सकते हो see बहुत सारे effects यहां पर नजर आ रहे अगिन cinematic 3d effects यहां पर इस सारे effects आप डाउनलोड कर सकते हो and you can use this okay then backgrounds यह सारे background आप यूज़ कर सकते हो अब अगर मैं क्लिक करूँ others पर यहां पर बहुत सारे और भी variations आ रहे है अगर आपके business के लिए यह important है आप इसका use कर सकते हो राइट बाइद वे यह जो चारो टूल है राइट लोगो मेकर्स, add-ons class बहुत ही ज़्यादा important है and again, अगर icons वगरे के लिए यह भी टूल बहुत ही ज़्यादा important है easily आप इसका use कर सकते हो राइट so I hope यह वीडियो आपको पसंद आया होगा and make sure अगर आप यह सारी चीज़े कर रहे हो अगर आप social media marketing में हो यह सारी affiliate marketing कर रहे हो blogging कर रहे हो then make sure आप इसका use कर रहे हो बहुत ही ज़्यादा help करेगी आपको and I hope यह वीडियो आपको पसंद आया होगा if you like this video then please subscribe the channel guys and thank you so very much